Hello students, welcome to my new video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मासिक टेस्ट माह अगस्त कक्षा 9वीं विषय सामाजिक विज्ञान के हम पेपर का आप यहाँ पर संपूर्ण हल देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो में वीडियो में पूरा संपूर्ण हल देखने वाले हैं, बिल्कुल एक्यूरेट आंसर बताऊंगा आपको। यदि आप इस वीडियो को पूरा देखकर आंसर लिख लेते हो तो आपको 20 में से 20 अंक लेने से आप कोई नहीं रोक सकता है। तो आपको वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को आपको समझने के लिए देखना है, क्योंकि देखिए जो आपको इसका लिखित उत्तर है, लिखित उत्तर मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा और आप किस प्रकार से लिखित उत्तर प्राप्त कर सकते हो मैं आपको वीडियो में आगे बता दूंगा। और साथ ही में यदि आपको अदर सब्जेक्ट का सॉल्यूशन चाहिए तो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में अदर सब्जेक्ट के सॉल्यूशन की लिंक भी मिल जाएगी। चलिए अब हम वीडियो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। आप इस वीडियो के नीचे जो लाइक बटन दिख रहा है उस लाइक बटन को जरूर से दबा देना। तो यहाँ पर देखिए कथन में कहा गया सभी प्रश्नों को आपको हल करना है, कोई भी अधवा वाला प्रश्न नहीं है। तो देखिए पहला क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया गया है कि फ्रांस की क्रांति की शुरुआत कब हुई? तो देखिए फ्रांस की क्रांति की शुरुआत हुई थी बी नंबर सत्रह सौ नवासी में हुई थी, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं कि उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमाएं किस देश को छूती है? तो देखिए सी नंबर नेपाल देश को छूती है, है ना। जो उनकी सीमाएं हैं नेपाल देश को छूती है, उनसे लगे हुए, है ना, उनसे लगा हुआ है नेपाल। तीसरा में दिया है इनमें से कौन सा देश लोकतांत्रिक नहीं है। देखिए पाकिस्तान भी लोकतांत्रिक देश है।
हेलो स्टूडेंट्स, क्या आपको English बोलने में हिचकिचाहट होती है? अपने English इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हो और फर्राटेदार English बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए है गुड न्यूज़। Doubtnut App आप सबके लिए लाया है English Speaking Course, जहां English के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से English बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी कि आप में से अब हर एक बच्चा English बोल सकता है और साथ ही कोर्स के अंत में आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। तो अभी जाइए अपने Doubtnut App पर उस कोर्स को खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और टॉप क्वालिटी का कोर्स आपको सिर्फ Doubtnut पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में।
चीन भी लोकतांत्रिक देश है, श्रीलंका भी लोकतांत्रिक देश है, लेकिन म्यांमार लोकतांत्रिक देश नहीं है। मतलब कि वहाँ पर, वहाँ पर जनता का कोई सम्मान नहीं होता, वहाँ पर जनता के हिसाब से काम नहीं होता है। बा-, भारत में भी जनता के हिसाब से काम होता है, है ना, लोगों का, लोगों का शासन होता है, लेकिन वहाँ पर लोगों का शासन नहीं है। चौथा में दिया है भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कहाँ है? तो देखिए भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है चिल्का। चिल्का झील जो है सबसे बड़े खारे पानी की झील है। पांचवा देखिए क्वेश्चन यहाँ, यहाँ से अति लघु उत्तर स्टार्ट हो जाता है, लोकतंत्र का अर्थ बताइए। तो देखिए लोकतंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली होती है जिसके अंतर्गत, देखिए नाम से स्पष्ट हो रहा लोकतंत्र, यानी कि लोक यानी कि प्रजा, यानी कि लोग, लोगों का तंत्र, तंत्र यानी शासन, लोगों का शासन। तो देखिए लोकतंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है जिसके अंतर्गत जनता अपनी स्वेच्छा से निर्वाचन में आए हुए किसी भी दल को मत देकर अपना प्रतिनिधि चुन सकती है तथा उसकी सत्ता बना सकती है, है ना। जैसे कि देखिए भारत में भी लोकतांत्रिक शासन प्रणाली है। यहाँ पर जो यहाँ की जो प्रजा है, जो जनता है, वही अपनी इच्छा से वोट देकर प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री इनको चुनती है, उनकी इच्छा से ही काम होता है। लोकतंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है। देखिए लोकतंत्र मैंने आपको बताया था, लोक यानी होता है जनता, तंत्र यानी होता है शासन, यानी कि जनता का शासन, जनता के अनुसार शासन। छठवां क्वेश्चन हम देखते हैं, जेकोलिन क्लब के सदस्य कौन कौन थे। तो देखिए जेकोलिन क्लब के सदस्य मुख्यतः छोटे दुकानदार तथा कारीगर, जैसे जूता चप्पल, जूता चप्पल बनाने वाले, पेस्ट्री बनाने वाले, गाड़ी साथ छपाई करने वाले और नौकर व दिहाड़ी मजदूर आदि थे, जो समाज के कम समृद्ध हिस्से से आते थे, है ना। जेकोलिन क्लब के सदस्य समाज के कम समृद्ध हिस्से से आते थे, मतलब कि कुछ मतलब है ना, उन पर ज़्यादा धन नहीं होता था। सातवां क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया है, प्रवाल से आप क्या समझते हैं। तो देखिए प्रवाल कम समय तक जीवित रहने वाले सूक्ष्म प्रणाली है, प्राणी है जो समुद्र में समूह में रहते हैं, है ना। मतलब कि समुद्र में कम समय तक रहते हैं वो, सूक्ष्म, बहुत सूक्ष्म प्रणाली हो, प्राणी होते हैं, है ना। प्रवाल के प्रकार होते हैं, देखिए तीन प्रकार होते हैं, प्रवाल रोधी का, तटीय प्रवाल भित्ति और प्रवाल वलय। अब देखते हैं हम अठारहवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि अठा सन सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति का तत्कालिक कारण क्या था। तो देखिए जब सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में नेशनल असेंबली का सत्र चल रहा था, देखिए तत्कालिक कारण मतलब कि वहाँ पर कुछ ऐसी घटनाएँ हुई जिन्होंने तुरंत विद्रोह को उत्पन्न कर दिया, तुरंत विरोध को उत्पन्न कर दिया। तत्कालिक यानी इमीडिएटली, तुरंत में, तुरंत में वहाँ पर विद्रोह उत्पन्न कर दिया। जब अठा सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में नेशनल असेंबली का सत्र चल रहा था, तभी तब भी पेरिस जो है दहशत और हिंसा के गिरफ्त में था, मतलब कि पेरिस में दहशत और हिंसा फैली हुई थी। वर्षों के दमन और अन्याय ने विशेष से विशेष रूप से पेरिस की भीड़ को सामंती विशेषाधिकार को, को जारी रखने के लिए शाही और चाल चलन के प्रति अस्थिर कर दिया था। नतीजतन 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को दंगा करने वाली भीड़ ने हथियार हासिल करने के लिए बेस्टिल जेल पर हमला कर दिया। यहाँ से देखिए विद्रोह की शुरुआत हो गई। उन्होंने इस प्रक्रिया में कई राजनीतिक कैदियों को भी मुक्त कर दिया। ये फ्रांसीसी क्रांति फैलने का तात्कालिक यानी कि इमीडिएटली कारण था। अब देखिए छात्रों, यहाँ पर हम देखते हैं नौवां क्वेश्चन हमें दिया है संविधान से क्या आशय है। तो देखिए किसी देश या संस्था द्वारा निर्धारित किए गए वे नियम जिसके माध्यम से उस देश या संस्था का सुचारू रूप से सुचारू ढंग से संचालन हो सके, उसे उस देश या संस्था का संविधान कहा जाता है, है ना। संविधान का होना जरूरी है, उससे क्या होता है, देश का शासन होता है। यदि संविधान नहीं होता तो देखिए कोई भी कोई भी पार्टी आती है अपने अपने नियम ला देती है, अपने तरफ से कुछ भी ला देती है, अलग अलग नियम बदलते रहते हैं। जैसे कि किसी वर्ष में कोई राजनीतिक पार्टी आई, किसी पाँच वर्ष बाद कोई और राजनीतिक पार्टी आई, तो मतलब कि वह अपने अपने नियम लाती है। लेकिन संविधान के होने से यह है कि उन्हें उन संविधान का पालन करना पड़ता है, इससे देश जो है सुरक्षित रहता है। किसी भी देश का संविधान उस देश की राजनीतिक व्यवस्था, न्याय व्यवस्था, नागरिकों के हितों की रक्षा करने का एक मूल ढांचा होता है, जिसके माध्यम से उस राष्ट्र के विकास का दिशा निर्धारण होता है। चलिए मैं आपको बताता हूँ, बता देता हूँ कि आप इसका लिखित उत्तर कैसे प्राप्त कर सकते हो।
एमपी बोर्ड monthly test का लिखित उत्तर प्राप्त करने के लिए आपको गूगल पर सर्च करना है बिना स्पेस दिए learn club by T dot blogspot dot com. इसके बाद आपके सामने हमारी वेबसाइट का इंटरफेस आ जाएगा। इसके बाद आपको ऊपर दी गई थ्री लाइन पर क्लिक करना है। अब नीचे की ओर प्लेलिस्ट खुल जाएगी, इसमें से आपको MP board monthly test solution पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आप monthly टेस्ट का लिखित में उत्तर प्राप्त कर सकते हैं।
तो देखिए छात्रों, अब दसवें क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं कि फ्रांस में दास प्रथा का उन्मूलन कैसे हुआ, समझाइए। दास प्रथा यानी कि नौकर वाली प्रथा है ना। तो देखिए फ्रांसीसी उपनिवेशों में दास प्रथा का उन्मूलन जैकोलिन शासन के क्रांतिकारी विचारों में से एक था। अठारहवीं सदी में फ्रांस में दास प्रथा मुक्ति हेतु नेशनल असेंबली में लंबी बहस हुई, परंतु दास व्यापार पर निर्भर व्यापारियों के विरोध के भय से नेशनल असेंबली में कोई कानून पारित नहीं किया गया। सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी के कन्वेंशन ने फ्रांसीसी उपनिवेशों में सभी दासों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया, परंतु यह कानून ज़्यादा दिन लागू नहीं रह पाया। दस वर्ष पश्चात नेपोलियन ने दास प्रथा पुनः शुरू कर दी। बगान मालिकों को अफ्रीकी नीग्रो लोगों को गुलाम बनाने की स्वतंत्रता मिल गई। मतलब कि इसमें इस, इसमें क्या हुआ, दास बनाने का जो नियम है, है ना, दास प्रथा यानी कि दास बनाने का नियम। अतः फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से दास प्रथा का उन्मूलन कब हुआ? अठारह सौ, है ना, अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है कि भारत में जो कर्क रेखा है किन किन राज्यों से गुजरती है, उनके नाम बताइए। देखिए थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, तीन अंक का है, है ना, लेकिन यहाँ पर छोटा सा आंसर है इसका। उत्तरी गोलार्ध में इक्कीस जून का दिन, है ना, इक्कीस जून का दिन क्या होता है, सबसे लंबा व रात सबसे छोटी होती है ना। इक्कीस जून को होता है क्या, दिन जो है सबसे लंबा होता है, रात सबसे छोटी होती है, क्योंकि इक्कीस जून को जो है सूर्य इस रेखा के एकदम ऊपर होता है, है ना, जिसके कारण वह अधिक देर तक रहता है। भारत में जो कर्क रेखा है आठ राज्यों गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम से होकर गुजरती है, यानी कि पूर्व से पश्चिम की ओर होकर गुजरती है। देखिए है ना, भारत का नक्शा देखिए इस प्रकार होता है। तो देखिए इधर क्या होता है? इधर होता है उत्तर, इधर होता है दक्षिण, इधर होता है पूर्व, इधर होता है पश्चिम। मतलब कि जो कर्क रेखा है पूर्व से होकर पश्चिम को जाती है। पूर्व में क्या कहता है? गुजरात, राजस्थान, बीच में आता है मध्य प्रदेश, फिर पश्चिम की तरफ आने लग जाता है छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। इस प्रकार इस वीडियो में आपके सभी प्रश्नों का आप पर आंसर देख लिए। उम्मीद आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले किसी नोट, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।